So hello guys, welcome to Vysh IAS। आज हम Geneva conventions के बारे में पढ़ेंगे कि Geneva conventions वॉर टाइम पर किस तरीके से काम करते हैं, इनको क्यों लाया गया, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है और आज करंट इस मॉडर्न वर्ल्ड में Geneva conventions कहाँ तक एप्लीकेबल हैं या फिर वो कौन सी कंट्रीज़ हैं जिन्होंने इसको फॉलो नहीं किया और उसके फिर रिजल्ट्स क्या रहे। बाकी के जो भी चेंजेस फिर हमने Geneva conventions के अंदर किए हैं वो सारे के सारे हम अपने इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं थोड़ा सा आपको हिस्टोरिकल बैकग्राउंड दे देता हूँ कि Geneva conventions कहाँ से आए। देखिए, एक स्विस बिजनेसमैन थे जिनका नाम हेनरी ड्यूरेंट था। ये नेपोलियन बोनापार्टे के भतीजे थे, ये नेफ्यू थे। इन्होंने बैटल ऑफ सेल्फरिनो 1859 को अपनी आंखों से देखा था। तो जब इन्होंने देखा वहाँ पर उस बैटल में कई सारे से जो वहाँ पे सिविलियंस थे या फिर सोल्जर्स थे, उनकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। किसी का पैर कटा हुआ है, किसी का सिर कटा हुआ पड़ा है, किसी का हाथ कटा हुआ है। तो वो सब चीज़ें देखकर इनको बहुत ख़राब लगा। इन्होंने वहाँ पर कई सारे से घायल सैनिक देखे, मरते हुए देखे, तड़पते हुए देखे। तो उन्होंने फिर अपनी एक बुक लिखी जिसका नाम है ए मेमोरी ऑफ सेल्फरिनो। अपनी इस बुक के अंदर इन्होंने दो सजेशंस रखे वर्ल्ड लीडर्स के सामने। यूरोप के जितने भी at that time world leaders थे, साउथ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका और यूरोप के जितने भी वर्ल्ड लीडर्स थे जो कि टॉप रैंक के थे, उन सबके सामने उन्होंने अपनी इस बुक में दो सजेशंस रखे। और वो दो सजेशंस क्या थे, देखिए, इनका पहला सजेशन था वॉलंटरी रिलीफ सोसाइटी। सबसे पहले इन्होंने बोला कि हर कंट्री को अपना एक मेडिकल फैसिलिटीज़ जो होती हैं रेड क्रॉस के थ्रू जो बनाई गई थी वो सारी की सारी होनी चाहिए। दूसरा, international level agreement. International level पर आपको सारी कंट्रीज़ को आकर एक एग्रीमेंट साइन करना है जिसमें आपको जो गाइडलाइंस हैं, जो रूल्स हैं, उनको सेटअप करना होगा, किस तरीके से वॉर्स को लड़ना चाहिए हमको, जिससे कि इस तरीके की सिचुएशंस हमारे सामने ना हो। अगर मैं हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देखूं इंडिया के लिए तो देखिए, हमारे यहाँ तो देखिए Geneva convention बहुत पहले से ही चलते हुए आ रहे हैं। अगर मैं महाभारत जो है हमारे यहाँ पर, अगर मैं महाभारत का अगर एग्जांपल लूँ आपके लिए, तो महाभारत में देखिए पहले से ही था Geneva convention के। जैसे कि अगर एग्जांपल दूँ मैं तो देखिए, सनसेट के बाद युद्ध नहीं हो सकता है, सनसेट के बाद वो लड़ते नहीं थे, सूरज ढलने के बाद नहीं लड़ सकते हो आप। तो ये इसी तरीके के हैं। एक और एग्जाम्पल अगर मैं आपको देता हूँ, जैसा कि अपने हत्थे पर वार नहीं कर सकते हैं, या फिर कोई भी अपने रथ से गिर गया है, महाभारत में आपने देखा भी होगा, अभिमन्यु थे और कर्ण को भी मतलब इसी तरीके से मारा गया था, बट वो गलत था।
उन चीज़ों को गलत बताया गया है कई सारी इसी जगहों पर। तो ये सारी की सारी पहले भी हमारे यहाँ गाइडलाइंस थी, बट इसको वर्ल्ड लेवल पर कभी फॉलो नहीं किया गया। हमारे यहाँ तो ये बहुत पहले से रहे हैं। अगर हम अपने एपिक्स में देखें, रामायण में भी अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर भी आपको इस तरीके के Geneva Conventions की जो भी हैं वहाँ से आप कनेक्ट कर पाएंगे कि हाँ हमारे यहाँ ये ऑलरेडी इस तरीके से सब कुछ चल रहा था। देखिए, सबसे पहले मैं थोड़ा सा आपको फर्स्ट कन्वेंशन के बारे में बताने से पहले मैं थोड़ा सा आपको बेसिक नॉलेज दे देता हूँ। देखिए, इन्होंने जो बुक लिखी थी उस बुक के बाद वर्ल्ड लीडर्स की एक मीटिंग होती है 1863 में। कब होती है? 1863 में एक मीटिंग की जाती है। उस मीटिंग में आपकी दो कंक्लूजन्स निकल कर आते हैं। सबसे पहला कंक्लूजन निकल कर आता है ह्यूमैनिटेरियन हेल्प। ठीक है, सबसे पहली ह्यूमैनिटेरियन हेल्प के लिए आपको एक ऑर्गेनाइजेशन बनानी होगी और बाद में इन्होंने बनाई भी, जिसका नाम था ICRC, International Committee for Red Cross. और दूसरा था गवर्नमेंट, सारी गवर्नमेंट्स को आकर एक ट्रीटी साइन करनी होगी, जिसमें ट्रीटी में क्या था, to allow neutral party to help. जैसे कि न्यूट्रल पार्टी क्या, Geneva Convention जिस तरीके से हैं, जैसे रेड क्रॉस है, अगर कोई सोल्जर घायल है तो वहाँ पर आप रेड क्रॉस की जो भी वहाँ पर लोग आते हैं उनको आप कुछ नहीं करेंगे, वो लोग वहाँ पर आके अपनी न्यूट्रल होकर हेल्प करेंगे, दोनों कंट्रीज़ के जो भी वुंडेड सोल्जर्स हैं उन सब की हेल्प करेंगे, तो आप उनको वो सब करने से नहीं रोकोगे। ये था आपका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड। और उनकी इसी बुक के लिए हेनरी ड्यूरांट को 1901 में नोबेल पीस प्राइज़ भी मिल चुका है। Geneva Conventions की जो बेसिक जो इन्होंने नींव रखी थी उसके लिए 1901 में फर्स्ट नोबेल पीस प्राइज़ भी हेनरी ड्यूरेंट को मिल चुका है इसी चीज़ के लिए। तो याद रखिएगा आप इसको। देखिए, अब फर्स्ट बात कर लेते हैं फर्स्ट कन्वेंशन की, जो कि 1864 में आपका 1864 में आपका आया था। ये यहाँ पर है 1864। देखिए, तो पहला Geneva Convention क्या कहता है, treatment of wounded and sick soldiers. ये बात करता है उन सोल्जर्स के बारे में जो कि घायल हो चुके हैं या फिर बीमार हैं, उनके बारे में कहता है। यहाँ पर लिखा हुआ wounded and sick soldiers during armed conflict. ये उन लोगों की बात करता है कि उनको ह्यूमेन ट्रीटमेंट दिया जाना चाहिए, उनको ह्यूमन ट्रीटमेंट यानी एक जो बेसिक जो ट्रीटमेंट दिया जाता है, जैसे कि आप उनको मार पीट नहीं सकते हो, टॉर्चर नहीं कर सकते हो, तो ये आपका पहला Geneva Convention था, इसमें ये ऐड किया गया। उसके बाद दूसरा Geneva Convention आता है। इसमें फर्स्ट Geneva Convention में आपका बाउंड्रीज डिसाइडेड नहीं थी, तो इसके लिए फिर दूसरा Geneva Convention लाना पड़ा इनको 1906 में। तो ये 1906 में क्या कहता है, देखिए 1906 में फर्स्ट वाले में तो इन्होंने बोल दिया कि भाई जो भी है सोल्जर्स हैं, बट इन्होंने क्या था, बाउंड्रीज डिसाइड नहीं करी थी कि वो किन सोल्जर्स की बात कर रहे हैं। तो जितने भी लैंड पर लड़ाइयाँ हो रही थी वहाँ पर तो ठीक है, बट अगर बात अब सी में आ जाती है तो वहाँ पर आप क्या करेंगे। तो यहाँ पर इसको सी में भी ऐड किया गया कि हाँ, अगर आपकी लड़ाई अगर सी में भी होती है तो वहाँ पर भी आप जो वुंडेड और सिक सोल्जर्स हैं उनकी हेल्प करेंगे। जैसे कि मान के चलिए दो देशेस की नेवी है, एक ये है एक ये है। यहाँ पर इस कंट्री की नेवी ने इस कंट्री के किसी जहाज़ को पानी में डुबा दिया है या डूब रहा है वो, और बाकी सारे जो सैनिक हैं वो मर रहे हैं, बट वो किसी भी तरीके की आपसे युद्ध लड़ने की स्थिति में नहीं है, तो आप उनकी हेल्प करेंगे। ये नहीं कि आप उनको मार देंगे या फिर उनको बंदी बंदी बना लेंगे, आप उनके साथ ह्यूमन ट्रीटमेंट देंगे, आपको ह्यूमन ट्रीटमेंट देंगे आप उनको बेसिकली। ऐसा नहीं है कि आपने पानी से तो निकाल लिया बट उसके बाद आपने उनको जेल में डाल दिया और फिर आप उनको ना खाना पीना दे रहे हो ना कुछ दे रहे हो, उनके टॉर्चर कर रहे हो, तो ये सब नहीं करना है। ये सेकंड कन्वेंशन में इन्होंने बताया। फिर आ जाता है आपका फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। जब थर्ड Geneva Convention आया, इसके आने से पहले आपका फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हो चुका था। जैसा कि आपको पता ही है 1914 से लेकर 1918 तक आपका फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चला था। ये रफली डेट है एक आपकी वर्ल्ड वॉर वन की। और जो आपका थर्ड Geneva Convention है वो आपका 1929 में आया। तो इसको लाने की क्या ज़रूरत पड़ी थी कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद क्या था, जितने भी कंट्रीज़ थे कोई भी मतलब इतना सीरियस दिखा ही नहीं Geneva Conventions को लेकर के हाँ मतलब उसको फॉलो करना चाहिए नहीं करना चाहिए। कई सारे ऐसे कंट्रीज़ थे जिन्होंने इसको नहीं माना और इल ट्रीटमेंट दिया वहाँ के लोगों को, जनता को भी मारा, और जो भी उनके फ़ौजी थे उनको अच्छा ट्रीटमेंट नहीं मिला, उनका भी मास लेवल पर मर्डर कर दिया गया। जो भी प्रिजन ऑफ वॉर थे उनको टॉर्चर किया गया, उनको मारा गया, पीटा गया, खाना नहीं दिया गया। तो इसलिए फिर थर्ड Geneva Convention को लाना पड़ा। इसमें क्या था, इसमें उन्होंने डिफाइन करा कि जो भी प्रिजनर ऑफ वॉर हैं उनको आप अच्छे से ट्रीट करोगे और जब युद्ध ख़त्म हो जाएगा तो उसके बाद आप उनको रिलीज़ करोगे बिना किसी देरी के। ये आपका थर्ड Geneva Convention में इन्होंने ऐड किया कि जब थर्ड Geneva Convention किसके बारे में बात करता है, तो स्पेशली ये POW prisoner of war के बारे में बात करता है। याद रखिएगा ये थर्ड Geneva Convention आपका प्रिजनर ऑफ वॉर्स के बारे में बात करता है, ठीक है ना। फिर आपका फोर्थ Geneva convention आ जाता है। देखिए फोर्थ Geneva convention आने से पहले क्या हुआ, आपका सेकंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हो गया। क्योंकि फोर्थ Geneva convention आपका कब आया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं रफली डेट, ये 1949 में ऐड ऑन किया गया, बट इससे पहले आपका वर्ल्ड वॉर टू हो चुका था। वर्ल्ड वॉर टू हो चुका था। वर्ल्ड वॉर टू में तो आपने देखा ही है भाई, हिटलर ने क्या ही लेवल पर मैसेकर मचाया था उस टाइम पर। हिटलर ने तो बहुत ज़्यादा लोगों को कंसंट्रेशन कैंप में लाखों लोगों को उसने ज़िंदा जला दिया था और गैसेस के अंदर जो था बायोलॉजिकल एक्सपेरिमेंट किए थे उनके ऊपर। तो उसके बाद इनको फोर्थ Geneva convention लाना पड़ा। और फोर्थ Geneva convention जो है आपका वो स्पेसिफाई करता है कि जो भी नॉन कॉम्बेटेंट्स हैं, नॉन कॉम्बेटेंट्स यानी जो कि युद्ध में आपके पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, वो होते हैं आपके नॉन कॉम्बेटेंट्स, ठीक है ना। तो जो भी युद्ध में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, जैसे कि आपके बच्चे हो गए, महिलाएं हो गई, बूढ़े बुजुर्ग हो गए, या फिर लेडीज़ हैं जो कि प्रेग्नेंट हैं, आप ये होते हैं आपके नॉन कॉम्बेटेंट्स। तो इन सब लोगों को एक इंक्रीज्ड सिक्योरिटी की बात करता है आपका फोर्थ Geneva convention कि जो भी आपके सिविलियंस हैं आप उनको नहीं मारोगे। क्योंकि हिटलर ने क्या किया था सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, भाई उसने तो ज्यूज़ की हालत ही ख़राब कर दी थी। वो नहीं देख रहा था कि भाई वो नॉन कॉम्बेटेंट है या फिर सोल्जर है, कौन है क्या नहीं है। उसका सीधा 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 उसका ऑर्डर था, ज्यूज़ को पकड़ो, कंसंट्रेशन कैंप में डालो और मार दो, ख़त्म। तो हिटलर का ये स्टैंड था उस टाइम पर। बट Geneva convention का जो चौथा है, जो चौथा कन्वेंशन लेकर आए, उसमें इन्होंने स्पेसिफिकली ये चीज़ डिफाइन कर दी कि आप सिविलियंस को कुछ नहीं करेंगे, नॉन कॉम्बेटेंट्स के साथ आप कुछ नहीं कर सकते हैं, उनको आप बंदी भी नहीं बना सकते हैं। ये आपका चौथा Geneva convention कहता है। इसमें आपके आर्टिकल 9 के बारे में अगर मैं बात करूं, जो कि फोर्थ Geneva convention का आर्टिकल 9 है, यहाँ पर मैंने मेंशन नहीं कराया, बट आपको मैं थोड़ा सा समझा देता हूँ। बेसिकली आपसे पूछा नहीं जाएगा, बट फिर भी थोड़ा सा आप थोड़ा सा नॉलेज रखिए इस बारे में। देखिए आर्टिकल 9 क्या कहता है, जो रेड क्रॉस कमेटी जो बनाई गई थी, ICRC International Committee for the Red Cross, article 9 Geneva convention का, फोर्थ Geneva convention का आर्टिकल 9 स्पेसिफिकली ये रेड क्रॉस को इतना राइट देता है कि वो किसी भी वुंडेड या फिर सिक सोल्जर को असिस्ट कर सकता है, रेड क्रॉस इंटरवीन कर सकता है। क्यों, क्या करने के लिए, उसको असिस्ट करने के लिए। ये आपका चौथा Geneva convention कहता है, ठीक है ना। आर्टिकल 9 में ये बात स्पेसिफिकली डिफाइन की गई है। आर्टिकल 12 से लेकर 16 तक इसमें थोड़ा सा और एड ऑन किया गया।
12 to 16। 12 to 16 आपके क्या कहते हैं, देखिए कोई भी नॉन कॉम्बेटेंट है उसको आप मर्डर नहीं कर सकते हैं, उसका आप मर्डर नहीं कर सकते हैं, टॉर्चर नहीं कर सकते हैं आप उसको, बायोलॉजिकल एक्सपेरिमेंट नहीं कर सकते हैं, या फिर उनका मास लेवल पर रेप वगैरह या फिर कुछ नहीं कर सकते हैं। समझ रहे हैं आप? ये सारी सी चीज़ें वर्ल्ड वॉर 2 में हुई, तो फिर इसको फोर्थ Geneva Convention को लाना पड़ा, बीच में इंटरवीन इसको करना पड़ा, क्योंकि हिटलर ने बहुत ज़्यादा तबाही मचा दी थी वर्ल्ड वॉर 2 में। अगर आपने देखा हो तो ज्यूज़ के साथ उसने किस लेवल पर उनका डिस्ट्रक्शन किया था, तो इसीलिए चौथा Geneva Convention को लाना पड़ा। आगे बढ़ते हैं, देखिए इसमें दो Additional protocols को भी जोड़ा गया था। अभी रिसेंट का ही अगर मैं आपको बताऊं तो 2005 में इसका तीसरा एडिशनल, सॉरी 2003 लिख दिया मैंने, सॉरी 2005 में इसका तीसरा एडिशनल प्रोटोकॉल इसमें ऐड ऑन किया गया। उसमें बताऊंगा मैं क्या है आपके तीसरे एडिशनल प्रोटोकॉल में। देखिए स्टार्टिंग के जो दो एडिशनल protocols हैं, इन protocols को देखो 1977 में लेकर आया गया था, 1977 में इसको लेकर आया गया था। देखिए सबसे पहला वाला जो है प्रोटोकॉल वो आपका इंक्रीज्ड सिविलियंस सोसाइटी के बारे में बात करता है कि सिविलियंस की सोसाइटी जो सिक्योरिटी है, सॉरी जो सिविलियंस की जो सिक्योरिटी है उसको थोड़ा सा और बढ़ाना चाहिए। और किस तरीके से वो इन्होंने अपनी उस बुक में मेंशन कर रखा है। उनकी सिक्योरिटी को इन्होंने इस फर्स्ट प्रोटोकॉल के थ्रू थोड़ा सा और बढ़ाया, ठीक है। फिर बात करते हैं सेकंड की। तो देखिए सेकंड आपका क्या कहता है, सेकंड प्रोटोकॉल आपका कहता है जो नॉन इंटरनेशनल आर्म्ड कन्फ्लिक्ट हैं, जैसे कि सिविल वॉर हो गया, वहाँ पर भी आपका Geneva conventions अप्लाई होंगे, वहाँ पर भी आपका रेड क्रॉस इंटरवीन कर सकता है। ये आपका सेकंड प्रोटोकॉल किसके बारे में बात करता है, सिविल वॉर के बारे में, कि अगर कहीं कंट्री में सिविल वॉर होता है तो वहाँ पर भी ये लोग इंटरवीन कर सकते हैं, वहाँ पर भी ये रूल्स को फॉलो करना होगा आपको। तीसरा बेसिकली एक एम्बलम है जो कि रेड क्रॉस का जो नया इन्होंने ऐड ऑन किया है, वो 2005 में इन्होंने का जो तीसरा था वो आया था। ये कुछ इस तरीके के शेप का होता है, इन्होंने रेक्टेंगल टाइप का था जो कि रेड कलर का ही था, इसको रेड डायमंड भी कहते हैं बेसिकली। तो ये आपके तीनों protocols हो गए। आगे बढ़ते हैं, देखिए अब एनफोर्समेंट की बात करते हैं सबसे पहले। <clears throat> देखिए Geneva conventions इन्होंने बना तो दिए, बट इनको एनफोर्स किस तरीके से किया जाएगा। देखिए इसके लिए इन्होंने बनाई, मैंने आपको बताया था, International Committee of the Red Cross, ICRC। ये ICRC का सिंबल है, आप देख सकते हैं यहाँ पे।
तो इन्होंने ICRC को यहाँ पर बना दिया कि हाँ, ICRC वहाँ पर अगर कोई कंट्री है जो कि हेल्प नहीं कर रही है, बट हम लोग हैं, हम लोग हेल्प करेंगे। तो ये वर्ल्ड लेवल पर, एक इंटरनेशनल लेवल पर ये कमेटी आपकी ICRC काम करती है। कई सारे इसे अगर आपने जेनोसाइड्स में देखे होंगे, अगर आप न्यूज़ में देखोगे तो वहाँ पर ICRC ने अपना बहुत बड़ा एक रोल प्ले किया है। वहाँ पर उनको मेडिकेशन फैसिलिटीज़, फूड, बेसिक जो भी रिक्वायरमेंट्स होती हैं वो सारी की सारी ICRC के द्वारा प्रोवाइड भी करवाई गई हैं। अब देखिए, इसको लेकर ना कई सारी ऐसी कंट्रोवर्सीज और क्रिटिसिज्म भी है। कई सारी ऐसी कंट्रीज़ हैं जो कहती हैं इस चीज़ को कि Geneva Conventions अपनी जगह पर ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट जो पावरफुल कंट्रीज़ हैं जैसे कि USA हो गया, USA आपका, तो इन कंट्रीज़ पर Geneva Conventions थोड़ा सा कहीं ना कहीं अपनी पकड़ नहीं बना पाता है। अगर आप वर्ल्ड वॉर 2 के बारे में ही बात करो तो USA ने देखा हो, आपको पता ही है, हिरोशिमा और नागासाकी पर अपना आप एटम बॉम्ब गिराया था। वहाँ पर भी कई सारे ऐसे निर्दोष लोगों की जान गई थी। तो वहाँ पर Geneva Conventions क्यों अप्लाई नहीं हुए? तो ये सारी सी चीज़ें हैं कि जो पावरफुल कंट्रीज़ हैं वो हर बार मतलब ये देखा गया है कि Geneva Convention से बचती आई हैं। ये थोड़ा सा क्रिटिसिज्म है Geneva Conventions के लिए। थोड़ा सा इसके सक्सेसफुल ट्रायल्स भी रहे हैं। ऐसा नहीं है कि Geneva Conventions हर बार ही नाकाम रहा है या हर बार असफल रहा है। इसके बहुत सारे ऐसे सक्सेसफुल ट्रायल्स भी रहे हैं, जैसे कि अगर आप हर्बर्ट ह्यूबनर के बारे में बात करें, एडोल्फ ईचमैन, ये नाजी आर्मी का ये कमांडर था, इसने कई सारे ऐसे ज्यूज़ को मारा था, तो इसके ख़िलाफ़ भी इंटरनेशनल कोर्ट में, जो कि वर्ल्ड कोर्ट है जिसको आप कहते हो, उसमें इसके खिलाफ केस चलाया गया था और उसको लगभग 20 साल की सज़ा हुई थी। सद्दाम हुसैन, इसके बारे में तो आपने सुना ही होगा, सद्दाम हुसैन, इसको तो फांसी पे चढ़ा दिया गया था। तो ये सारे ऐसे कुछ हैं। मिलान मैट्रिक हो गया, ये आपके कई सारे सक्सेसफुल ट्रायल्स भी हुए हैं। ऐसा नहीं है कि Geneva Conventions का कभी बेनिफिट हुआ ही नहीं या फिर कभी लोगों की जान Geneva Conventions के थ्रू बचाई ही नहीं जा सकी। अगर मैं आपका रिसेंट का एग्जांपल दूं अपने इंडिया में, तो हाँ, जो हमारे एयरफोर्स के जो विंग कमांडर थे अभिनंदन वर्धमान जो थे, उनको भी हमने पाकिस्तान से हम उनको लेकर आए थे, तो Geneva Conventions के थ्रू ही हम उनको लेकर आए थे। अगर Geneva Conventions नहीं होते तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता उनको इंडिया में वापस लेकर आना। और अगर अभी रिसेंट की भी एक न्यूज़ है Geneva Conventions को लेकर, अभी मैं इस बात को इसीलिए डिस्कस कर रहा हूँ क्योंकि आपका इसराइल और पैलेस्टीन के बीच में एक अभी करंट में वॉर चल रहा है। आपका इसराइल और पैलेस्टीन के बीच में जो वॉर चल रहा है, तो इसमें कई सारी सी रूल्स को ब्रेक किया जा रहा है दोनों कंट्रीज़ के द्वारा। बेसिकली अगर मैं कहूँ तो हाँ, दोनों कंट्रीज़ के द्वारा रूल्स को ब्रेक किया जा रहा है। जैसे कि अगर आज रिसेंट की ही अगर बात करें तो मैंने न्यूज़ में पढ़ा था कि गाज़ा के एक हॉस्पिटल को एक बॉम्ब किया गया है जिसमें 500 लोगों की जान गई है, 500 लोगों की जान गई है। अब उसमें नहीं पता कि वो सिविलियंस थे या फिर मिलिट्री पर्सनल्स थे, बट हाँ 500 लोगों की जान गई है। तो ये हैं कुछ वार क्राइम्स हैं जो कि ऑलमोस्ट जितने भी वर्ल्ड लेवल पर वॉर्स हुए हैं हर बार किए जाते हैं। इनमें कोई भी Geneva Conventions के बाद भी उतना इम्प्रूवमेंट नहीं हो पाता है। देखिए कंक्लूज़न इस बात का यही निकल कर आता है कि Geneva conventions is okay, कोई प्रॉब्लम नहीं है Geneva Conventions में, रूल सारे से अच्छे हैं, बट इनको अच्छे से इम्प्लीमेंट नहीं किया जा रहा है या फिर कंट्रीज़ इनको थोड़ा सा सीरियसली नहीं ले रही हैं। थोड़ा सा सीरियसली लेने की ज़रूरत है हर कंट्री को, हर कंट्री को Geneva Conventions पे। देखिए टोटल 196 कंट्रीज़ ने Geneva Conventions पर साइन किए हैं, बट फॉलो कितने कंट्रीज़ करते हैं। अब आप रशिया यूक्रेन वॉर के बारे में ही अगर आप एग्जांपल देख लीजिए। देखिए रशिया यूक्रेन वॉर के बारे में एक न्यूज़ में आपको न्यूज़ निकल कर आई थी सामने, इसका मतलब कोई प्रूफ नहीं मिला, बट बहुत सारे जो कि वहाँ पे डॉक्टर्स हैं और जो भी यूक्रेन में जो भी लोग हैं उन्होंने वहाँ पे ये चीज़ को कंफर्म किया था कि जो रशियन सोल्जर्स हैं वो वायग्रा का यूज़ कर रहे हैं और मास लेवल पर यूक्रेन की फीमेल्स के साथ रेप किया जा रहा है, और कई सारे से उन्होंने प्रूफ भी दिए थे क्योंकि जो सोल्जर्स थे उनकी पॉकेट्स में से उनको वायग्रा के कई सारे से टैबलेट्स भी मिले थे। तो ये कुछ वॉर क्राइम्स हैं जो कि अभी करंट में भी ये होते आ रहे हैं। तो Geneva Conventions को अभी उतने सीरियसली नहीं लेती हैं कंट्रीज़। तो इसके लिए देखिए एक ही तरीका है, हर कंट्री को एक बेंच पर आना पड़ेगा। इन दी एंड देखिए Geneva Conventions को हर कंट्री को सीरियसली लेना चाहिए और इनको अच्छे से फॉलो भी करना चाहिए। चलिए हम अपने इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। अगर आप सीरियस सिविल सर्विसेज एस्पिरेंट हैं तो आप हमको इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। अगर आपको पर्सनली 1-to-1 mentorship चाहिए तो आप हमारे इस टेस्ट सीरीज़ सर के द्वारा कई सारे से लॉन्च किए गए उनको ज्वाइन कर सकते हैं। सर वहाँ पर आपको पर्सनली गाइड करेंगे आपकी इस जर्नी में सिविल सर्विसेज की। आप हमको इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं Vysh IAS Insta, वहाँ पर सर कई सारे से अच्छे अच्छे पोस्ट आपको मिल जाएंगे। आप हमको ईमेल भी कर सकते हैं। तो चलिए तब तक के लिए बाय बाय एंड जय हिंद।